नमस्कार किसान सात्यों आईए जानते हैं मटर की फसल के लिए खर्पतवारों के नियंत्रण के लिए बेश्ट खर्पतवा ना सक दवाई कौन सी हैं और इसका उप्योग आप किस प्रकार कर सकते हैं और एक बिगा और एक रिकड में इसकी कितने मात्रा देनी होती है मटर की फसल के लिए खर्पतवारों के नियंत्रण के लिए इस्टोर्म दवाई का उप्योग कर सकते हैं इसमें आपको केमिकल पेंडी मेंथेलाइन 38.7% मिलता है आप इसका उप्योग अपनी मटर की फसल में दो विदी से कर सकते हैं पहली विदी इस्प्रे के द्वारा करने के लिए आपको अपनी मटर की फसल को बुआई करने के बाद मटर की फसल मटर के अंकूरंट से पहले इस्प्रे करके इसमें आपको सिचाई करनी होती है तो था दूसरी वीदी, दूसरी वीदी में आपकी मठर की पसल जमिन से बहर हो गई हो, या 10 से 15 दिन की हो गई हो, और जब आप इसमें पहली सिचाई करते हैं, तो उसमें आप किसी भी उर्वरक खा दिया, किसी भी तरीके से इसमें इसको मिला करके, उसका छिड़काऊ करके इसमें आप सिचाई कर सकते हैं, और इसकी मातरा आपको 360 ml प्रती भीगे के इसाब से देनी होती है, हमारे दूआरती जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजे, और अधिक से अधिक किसान भाईयों के साथ सेर कीजे, और इसी प्रगार की जानकारी समय से पाने के लिए हमारे यूटूब चैनल इनपे इनफो टैप को सब्सक्राइब कीजे, और समय पर जानकारी पाने के लिए पास आई बेल आइकन को ओन कीजे, जय जवान, जय किसान